स्वागत है आप सभी का एक नई freelancing work from home job opportunity में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके लिए लेकर के आए हैं लर्निंग एंड अर्निंग अपॉर्चुनिटी, जहां पर हम आपको लाइव इस वीडियो में स्किल भी सिखाने वाले हैं। मतलब जो काम आज आप करने वाले हैं जिसके थ्रू में आप बिना किसी इन्वेस्टमेंट के अर्निंग करने वाले हैं, उसको सबसे पहले हम आपको सिखाएंगे कि इस काम को कैसे करना है। जिस वेबसाइट पर आज आप वर्क करने वाले हैं यहाँ पर ऑलरेडी काफ़ी सारे जो हमारे सब्सक्राइबर है वो वर्क कर रहे हैं, क्योंकि इसके बारे में अपडेट हमने आज से 6 मंथ्स पहले आपके साथ शेयर किया था और काफ़ी सारे लोग जो कि सेटिस्फाई है यहाँ पर वर्क करके। प्लस ये वेबसाइट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है। येस, आज जिस वेबसाइट पे आप वर्क करने वाले हो एज कम्पेयर टू काफ़ी सारे अलग अलग फ्रीलांसिंग वेबसाइट, ये वेबसाइट जो कि थोड़ा सा स्ट्रिक्ट है, बट उसी के साथ साथ यहाँ पर जो कि आपका इनकम है वो काफ़ी अच्छा होता है। सिंपल यहाँ पर आपको पार्ट टाइम अपना डेडिकेट करना होता है और यहाँ पर ये टास्क कंप्लीट करके आप अर्निंग कर सकते हैं। सो मेक श्योर करें इस वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखिए। ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं, डेली ऑनलाइन अर्निंग करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर से रख लें, क्योंकि ऐसे ही अपडेट्स हम आपके लिए डेली बेसिस में लेकर आते रहते हैं। तो दोस्तों आज जो कि वर्क आप करने वाले हैं, ये जैसे कि मैंने आपको बताया आज मैं आपको लर्निंग प्लस अर्निंग अपॉर्चुनिटी आपके लिए लेकर के आई हूँ। मतलब यहाँ पर लाइव आपको काम करके दिखाएंगे कि इस काम को आपको कैसे करना होता है, जिसके थ्रू में जो कि आप अर्निंग करना भी स्टार्ट कर सकते हैं। आज का जो हमारा वर्क रहने वाला है, जिस वेबसाइट पे आप वर्क करने वाले हैं उसका नाम है डिज़ाइन क्राउड। Now इस वेबसाइट पे आपको काफ़ी सारे अलग अलग तरीके के वर्क्स मिल जाते हैं, जहाँ पर आप लोगो डिजाइनिंग कर सकते हो, जहाँ पर आप अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हो। काफ़ी सारे यहाँ पर आपको बैनर्स डिजाइनिंग मिल जाते हैं। प्लस यहाँ पर आप फोटोशॉप एडिटिंग इस तरीके से करके जो कि अर्निंग कर सकते हो। अब आप में से काफ़ी सारे लोग कहेंगे मैम हमारे पास इस तरीके का कोई भी नॉलेज नहीं है या फिर हमने कभी भी इस तरीके का काम नहीं किया है, तो इस वीडियो में मैं आपको सिखा देने वाली हूँ कि इस काम को आपको कैसे करना होता है। अब जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि वेबसाइट थोड़ी सी स्ट्रिक्ट है एज कम्पेयर टू अदर। ना यहाँ पर क्या होता है ना कि आपको सारे स्टेप्स जो कि काफ़ी अच्छे से फॉलो करने होते हैं। यहाँ पर आप कोई भी ऐसी चीज़ करते हैं जो कि पॉलिसी के अगेंस्ट है तो डायरेक्टली आपका अकाउंट जो कि ऐसे ब्लॉक कर दिया जाता है या फिर यहाँ पर आपका अकाउंट जो कि है डिलीट कर दिया जाएगा। इसलिए यहाँ पर जो स्टेप्स मैं आपको बता रही हूँ वो आपको ध्यान से देखना है, फॉलो करना है और फिर इस चीज़ पे काम करना शुरू करिए। आज की इस वीडियो में मैंने सबसे पहले आपको बताया कि इस वेबसाइट पे आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, क्योंकि काफ़ी लोगों को डाउट आ रहा था कि यहाँ पर मैम ये वाले स्टेप्स के बाद आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, ये वाले सेक्शन में क्या फिलअप करना है, ठीक है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पर आपको स्टार्टिंग में यहाँ पर साइन अप कैसे करना है, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, डिटेल्स कैसे आपको पूरा फिलअप करना है, क्योंकि यहाँ पर जो आपको प्रोफाइल है वो मिनिमम 85% जो कि कंप्लीट होनी चाहिए। जब तक आपका प्रोफाइल 85% तक कंप्लीट नहीं होता है तब तक यहाँ पर आपको कोई भी काम नहीं दिया जाता है। इसलिए यहाँ पर जो कि आपकी प्रोफाइल 85% आपको कैसे कंप्लीट करनी है वो भी आपको दिखाएंगे। प्लस यहाँ पर एक टास्क आपको लाइव परफॉर्म करके भी दिखाएंगे कि यहाँ पर आपको काम कैसे लेना होता है और उस काम को आप कैसे करेंगे। अब जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको बताया यहाँ पर काम काफ़ी अलग अलग तरीके से होते हैं, तो आज जो काम मैं आपको दिखाने वाली हूँ वो है लोगो डिज़ाइनिंग का। लोगो आपको कैसे डिज़ाइन करना होता है वो भी काफ़ी फ्री ऑफ कॉस्ट वाली टूल यूज़ करके। तो चलिए सारे स्टेप्स को वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है वो देख लेते हैं।
तो अब देखिए आपको इस प्लेटफॉर्म पे खुद को रजिस्टर कैसे करना है। रजिस्टर करने के लिए यहाँ पर आपको देखिए रजिस्टर पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका ये पेज ओपन होकर के आ जाएगा। क्रिएट अ फ्री अकाउंट का ऑप्शन यहाँ पर आएगा।
यहाँ पर आप देखेंगे तो फर्स्ट नेम और ईमेल एड्रेस आपको देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर पासवर्ड सेट करना है। यहाँ पर I am a customer और I am a designer, तो आपको I am a designer पे ही क्लिक करना है। I am not a robot पे क्लिक करके कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करना होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर हम फर्स्ट नेम यहाँ पर हमारा लिख लेंगे। तो यहाँ पर हम फर्स्ट नेम लिख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने फर्स्ट नेम, यहाँ पर ईमेल एड्रेस, पासवर्ड, यहाँ पर I am a designer select किया है। I am not a robot पे क्लिक करके कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करेंगे। अब जैसे ही यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक करोगे तो ये प्रोसेसिंग देखिए स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए सेकंड स्टेप में आता है डिस्प्ले नेम। यहाँ पर हम इसको सेव कर लेते हैं। डिस्प्ले नेम which means कि यहाँ पर आप जब आपका प्रोफाइल बनेगा वहाँ पर आप क्या नाम शो करना चाहते हैं, तो सेम नाम यहाँ पर हम कॉपी करके यही सेम नाम यहाँ पर पेस्ट करेंगे। ठीक है, तो यही मेरा डिस्प्ले नेम होगा और यहाँ पर मैं मेरा सरनेम ऐड कर देती हूँ। ओके सॉरी, तो नीचे हमको दिया गया है सरनेम लास्ट नेम का, तो यहाँ पर हम वो ऐड कर देंगे। कंट्री में यहाँ पर आप देखिए काफ़ी सारे कंट्री है, आप जो भी कंट्री से रहते हैं आप वो सिलेक्ट कर सकते हैं। मेरी कंट्री इंडिया है, वो सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा पेयोनीर पेपाल का, तो यहाँ पर मैं पेपाल का ऑप्शन सिलेक्ट करूंगी। आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपके लिए पेयोनीर कंफर्टेबल है तो वो सिलेक्ट करिए। अगर पेपाल अकाउंट नहीं आपने बनाया तो मैंने इस पर ऑलरेडी डेडिकेटेड वीडियो बना रखा है, तो आप जाकर वो भी चेकआउट कर सकते हैं और अपना पेपाल अकाउंट बना सकते हैं। अब यहाँ पर पेमेंट ईमेल मांगा जा रहा है, मतलब जो यहाँ पर आप जिस ईमेल आईडी से अपना पेपाल अकाउंट बनाएंगे वही ईमेल आईडी यहाँ पर आपको देनी होगी। तो वो मैं मेरी पेपाल अकाउंट की जो ईमेल आईडी है वो यहाँ पर दे देती हूँ, ताकि यहाँ पर जब भी आगे मेरा काम हो जाए तो मैं अपने पेमेंट को जो कि ईजिली एक्सेप्ट कर सकूँ। तो यहाँ पर देखिए मैंने मेरी पेपाल ईमेल आईडी दे दी है। अब यहाँ पर क्रिएट एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए हमको दिख रहा है that display name is taken, तो ऑलरेडी किसी ने ये नाम ले लिया है, तो मैं यहाँ पर 08 लगाकर देखते हैं। अभी यहाँ पर क्रिएट एन अकाउंट पे करते हैं श्रद्धा 08, ये नाम जो कि रखते हैं। अब प्रोसेसिंग स्टार्ट करते हैं, let's see. Okay ठीक है, तो ये डिस्प्ले नेम मेरा हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए प्रोफाइल स्ट्रेंथ है वो 14% है, ये मिनिमम 85% होना चाहिए, तब आप यहाँ पर जो कि है काम कर सकते हैं और इजीली आपका प्रोफाइल सेलेक्ट हो सकता है। अब यहाँ पर ये पूछ रहे हैं कि choose what type of designer you are below, तो यहाँ पर आप लोगो डिजाइन कर सकते हैं, stationery, business card, T shirt designing, ठीक है। तो जो जो काम आप कर सकते हैं वो आप यहाँ पर सिलेक्ट करिए। और आज के इस वीडियो में भी मैं कुछ काम आपको सिखा देने वाली हूँ। तो यहाँ पर देखिए business card, T shirt designing, banner, ad, ठीक है, तो ये काम ईजिली हम कर सकते हैं। स्टेशनरी, वेबसाइट डिजाइनिंग थोड़ा सा डिफरेंट है, पैकेजिंग, ठीक है, वर्डप्रेस थीम, तो फिलहाल के लिए इतने जो कि है हम सिलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए सिलेक्ट डिजाइन टाइप, तो यहाँ पर आप देखिए लोगो, काफ़ी सारी चीज़ें दिख रहे हैं, ये हम जो कि सिलेक्ट करके कंटिन्यू के बटन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। अब ये कंटिन्यू करने के बाद ये हो गया देखिए 28%। अब 28% के बाद यहाँ पर और भी स्टेप है वो भी आपको कंप्लीट करते जाना है। अब यहाँ पर दिख रहा है देखिए विजिट the jobs board, यहाँ पर आपको ये रिजॉल्व पे क्लिक करना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो ये हमको ये इधर विजिट करना होगा। यहाँ पर विजिट करने के लिए ये सारी चीज़ें आप देख लीजिए।
Online retail store logo for Amazon, ठीक है। तो काफ़ी सारे जो कि काम है वो हमको यहाँ पर शो हो रहा है। तो ये पूरा का पूरा आपको एक बार जो कि है ना देख लेना है। ये देखने के बाद वापस आपको जो कि है बैक चले जाना है यहीं पर, ठीक है। अभी हम बैक पे चले जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए visit the job board complete हो चुका है। अब आ चुका है ऐड your profile picture. तो अगेन ये रिजॉल्व पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम जो कि अपना प्रोफाइल पिक्चर ऐड करेंगे। तो प्रोफाइल पिक्चर आपको कैसे ऐड करना है, तो यहाँ पर देखिए मेरा फर्स्ट नेम हो गया। वेबसाइट अगर आपके पास है तो वो आपको यहाँ पर अटैच करना है। यहाँ पर देखिए क्या कह रहे हैं अबाउट you, तो I am a logo designer ये लिख लेते हैं, ठीक है। तो अगर आप चाहो तो और अच्छा सा जो कि है आप चैट जीपीटी से एक अच्छा सा इंट्रोडक्शन भी लिखवा सकते हो। तो यहाँ पर देखिए दिख रहा है meet a skilled logo designer who transform ideas into a impactful visual with a keen eye. तो ये जो कि हम यहाँ से कॉपी कर लेंगे। कॉपी करने के बाद यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर देखिए काफ़ी सिंपल सा है, तो इसको बैक कर लेंगे और यहाँ पर जो भी हमने कॉपी किया है उसको यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो ये जो कि काम हमारा हो गया है। अवेलेबिलिटी फॉर वर्क, तो देखिए when turned on custom, तो यहाँ पर आपको वो अवेलेबिलिटी अपनी सिलेक्ट कर लेनी है। डिफ़ॉल्ट डिज़ाइन ये आपको सिलेक्ट कर लेना है। Help us find you more jobs, तो यहाँ पर इंग्लिश ये लैंग्वेज जो कि मेरी मुझे इजीली समझ आ जाती है, तो ये वाला लैंग्वेज सिलेक्ट करेंगे। Select a few max 12 tags to describe your skill set, तो फोटोशॉप यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है कि कौन कौन सा काम कौन कौन से स्किल्स आपको आते हैं, तो कुछ इस तरीके से आपको सिलेक्ट कर लेना है। रैंडम आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम सिलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर ये कह रहे हैं कि चेंज पिक्चर, तो यहाँ पर आपको आपका जो कि प्रोफाइल पिक्चर है वो अपलोड करना है, तो क्लिक टू अपलोड पे क्लिक करेंगे। यहाँ से हम अपना एक कोई भी अच्छा सा प्रोफाइल पिक्चर ले लेते हैं। यहाँ पर देखिए ये जो कि एक इमेज है, इसको हम सिलेक्ट करेंगे और ओपन करेंगे और यहाँ से ये जो कि हमारी प्रोफाइल पिक्चर देखिए ये कह रहे हैं कि upload failed, your image size is not supported. तो यहाँ पर मुझे 300 × 300 वाली जो कि है पिक्चर अपलोड करनी होगी, तो इसलिए हम जो कि इसको प्रॉपर कर लेते हैं। वो कैसे करेंगे, तो आपको क्या करना है, एक प्लेटफॉर्म है उस पर चले जाना है कैनवा पे। कैनवा पे जाने के बाद यहाँ पर आपको कस्टम साइज सिलेक्ट करना है और यहाँ पर विड्थ और हाइट 300 300 रखेंगे। क्रिएट न्यू डिज़ाइन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो देखिए यहाँ पर जो कि साइज़ आ चुका है, इसी साइज़ में हमें हमारी इमेज भी अपलोड करनी है। इसके लिए आपको यहाँ पर देखिए अपलोड्स पे चले जाना है। अपलोड्स पे जाने के बाद ये वाली जो इमेज है हमारी यहाँ पर आ चुकी है। यहाँ पर जाने के बाद इसको आपको प्रॉपर बीच सेंटर में जो कि है सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर से देखिए इसको अच्छे से एडजस्ट करेंगे। यहाँ पर ये आपको कर्सर मिल जाता है, इससे अच्छे से आपको इसको एडजस्ट कर लेना है। साइज जो कि आपको फिट कर लेनी है। तो देखिए यहाँ पर अभी भी ये जो कि प्रॉपर नहीं है, इसको और जो कि हम इस तरीके से करेंगे और यहाँ पर एडजस्ट करेंगे। तो ऊपर से एडजस्ट करने के बाद यहाँ पर ये देखिए ये 300 × 300 हो चुका है। अब आपको क्या करना है, ये शेयर पे क्लिक करना है।
शेयर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करिए, देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर डाउनलोड करना है, ठीक है। 300 × 300 ये डाउनलोड हो जाएगा और यहाँ पर देखिए ये डिज़ाइन जो कि डाउनलोड हो चुका है। अब जो कि आपको चले जाना है इसी प्लेटफॉर्म पे। अब यहाँ पर यहाँ पर आपको क्लिक टू अपलोड पे क्लिक करना है और ये जो कि हमने डिज़ाइन अपलोड अभी जो डाउनलोड किया है उसको यहाँ से अपलोड करना है। ओपन पे क्लिक करोगे तो देखिए ये डिज़ाइन जो कि ईजिली अपलोड हो चुका है हमारा। आप अपडेट डिटेल्स पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप ये सारे जो कि है डिटेल्स फिलअप कर लोगे तो ये वाला जो स्टेप्स है वो भी हमारा जो कि है अपलोड हो चुका है, अपडेट भी हो चुका है। तो यहाँ पर आप देखिए public profile has been successfully updated हो चुका है और अभी आप देखोगे तो भी ये 42% तक ही हो चुका है। अब ओवरव्यू करेंगे तो let's see कि किस तरीके का है। यहाँ पर देखिए ये जो कि हमारा प्रोफाइल है, ये मेरा प्रोफाइल पिक्चर जो कि ऐड हो चुका है, इसमें से ये सारे स्टेप्स कंप्लीट हो चुके हैं। अब यहाँ पर जो कि हमारी टर्म्स एंड कंडीशन है ना उसको भी आपको एक्सेप्ट कर लेना है। रिजॉल्व पे क्लिक करोगे। अब यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए ये जो टर्म्स एंड कंडीशंस है इनकी, ये सारी चीज़ें आप पढ़ लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप इसको फॉलो नहीं करेंगे तो आपकी जो ये अकाउंट है वो डिलीट कर दिया जाएगा। बहुत ही स्ट्रिक्ट यहाँ पर जो कि ये सारी चीज़ें होती है। अब देखिए 85% तक जो कि हमारी कंप्लीट हो चुकी है।
तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है। अब रजिस्ट्रेशन तो हो चुका है, अब हमारी प्रोफाइल भी पूरी फिलअप हो चुकी है। अब यहाँ पर देखते हैं कि एग्जैक्टली आपको काम कैसे करना है। नाउ इस काम को करने के लिए हम एक टूल का हेल्प लेंगे जो कि है canva.com। Again यहाँ पर ये जो कि ना पेड भी आपको मिल जाता है, प्लस फ्री वाले जितने भी यहाँ पर ऑप्शंस होते हैं वो भी आप यूज़ कर सकते हो। तो आज जो टास्क मैं आपको परफॉर्म करके दिखाऊंगी इसमें मैं सारे फ्री वाले ही स्टिकर्स या टूल्स को यूज़ करूँगी, जिससे कि आप भी यूज़ करके इस काम को करना शुरू कर सकते हैं।
अब यहाँ पर देखिए सबमिट your first design आपको कहा जा रहा है, जो कि आप यहाँ से रिजॉल्व पे क्लिक करोगे तो आपके पास ऑलरेडी कोई डिज़ाइन होगा तो यहाँ से आप उसको सबमिट कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर ही हमारी जो कि प्रोफाइल ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। अब यहाँ पर जितने भी जॉब्स है ना वो आपको देखते जाने हैं। टोटल जॉब अगर आप यहाँ पर देखोगे तो ये ऑल कैटेगरीज 211 है, ओपन जॉब्स 211 जो कि अवेलेबल है। अब यहाँ पर आप देखोगे तो काफ़ी सारे अलग अलग जो कि डिज़ाइन है जिसके लिए यहाँ पर आपको पैसे भी बता दिए गए हैं कि कितने पैसे वो आपको पे कर रहे हैं। $150 आपको पे कर रहे हैं, 6 डेज लेफ्ट है। यहाँ पर आप देखिए 300, $110 यहाँ पर आपको पे किए जा रहे हैं अलग अलग कामों के लिए। अब इसमें से जो भी काम आप करना चाहते हो वो आप यहाँ पर से जो कि सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि देखिए logo design for urology practice, यहाँ पर देखिए again ban Webner construction, LCC logo आपको कहा जा रहा है, vital link technologies logo design यहाँ पर कहा जा रहा है। तो काफी सारे जो कि काम है, कंपनी लोगो डिजाइन कहा जा रहा है। तो चलिए ये वाला एक काम ले लेते हैं जो कि है $150 है इसका। तो यहाँ पर लोगो डिजाइन job और यहाँ पर आपको क्लिक करना है तो इसका जो कि ना पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन ओपन होकर के आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए I would like to I would like a logo design for my company name North American Medical Authority. I will need a medical symbol in the logo as well. तो यहाँ पर जो इनका कंपनी का नाम है देखिए नॉर्थ अमेरिकन मेडिकल अथॉरिटी के लिए इनको जो कि एक लोगो डिजाइन चाहिए जिसमें कि I will need a medical symbol एक होना चाहिए उस लोगो में। I am considering using the words of the company as an outline of the United States. I am considering a slight three-dimensional appearance. तो ये रीड करते हुए आपको जो कि है एक प्रॉपर लोगो बनाना है और यहाँ से आपको उसको सबमिट करना है, ठीक है। तो ये एक जो कि लोगो डिजाइन हो गया। और भी काम यहाँ पर देखिए रिजॉल्व पे चलते हैं और काम मैं आपको यहाँ पर से दिखा देती हूँ। तो काफ़ी बार ना क्या होता है कि काफ़ी बार आपको जो कि है ना समझ आ जाए, इसीलिए कंपनी आपको आउटलेट या काफ़ी अलग अलग तरीके की डिज़ाइंस भी प्रोवाइड करती है। जैसे कि ये भी एक लोगो डिज़ाइन है, इस पे भी आप क्लिक करोगे तो देखिए इन्होंने ना एक प्रॉपर यहाँ पर लोगो, यहाँ पर एक आपको आइडिया आ जाए तो एक फाइल भी अटैच कर रखा है। यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं, I want to create a logo by modernizing a design I have already created and is attached. तो यहाँ पर इन्होंने अटैच किया है। Please see the logo in the top right side corner of attached image. Style to be professional, sleek and easy to recognize. I am open to exploring other colors and design opens. This will be for a urological practice के लिए जो कि ये फिलहाल के लिए लोगो चाहिए इनको। तो इन्होंने कहा है कि ये जो अटैच्ड फाइल है ये हम एक बार देख लेते हैं। तो इसको क्या करेंगे, ओपन करेंगे। यहाँ से देखिए ये डाउनलोड हो चुका है। इमेज ओपन करते हैं, let's see कि ये किस तरीके का डिज़ाइन है। तो देखिए ये इनका जो कि डिज़ाइन है इन्होंने दिया है, ठीक है। तो ये क्या कह रहे हैं कि ये इनको ये वाला डिज़ाइन है कुछ इस तरीके का। यहाँ पर मैं इसको बड़ा भी कर देती हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये इनका डिज़ाइन है। इनको ये कह रहे हैं कि इसको काफ़ी अच्छा जो कि ये लोगो आपको बनाकर देना है, आप इसको कस्टमाइज लुक भी दे सकते हो, ठीक है। और यहाँ पर बैक पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर से कोई भी एक जो कि मैं आपको लोगो डिज़ाइन कर कर दिखाती हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद आप अपने हिसाब से करिएगा। तो ये जो कि चाहते हैं ये वाला नेम होना चाहिए और एक मेडिकल सिंबल होना चाहिए। तो आप इसको कैसे बना कर देंगे, तो आप उसके लिए हेल्प ले सकते हैं इसका कैनवा का। तो हम एक न्यू डिज़ाइन लेते हैं। यहाँ पर आपको चले जाना है कैनवा पे, यहाँ पर आपको लिखना है लोगो। लोगो लिखने के बाद यहाँ पर आ जाएगा लोगो, और यहाँ पर देखिए लोगो नॉर्मल वाला लेंगे 500 × 500, ठीक है, लोगो आ जाएगा। अब यहाँ पर क्रिएट ब्लैंक पे हम क्लिक करेंगे यहाँ पर, क्योंकि इन्होंने हमें डिटेल्स बताई है कि इनको जो कि है एक उसमें सिंबल चाहिए होगा जो कि मेडिकल सिंबल होना चाहिए, ठीक है। I will need a medical symbol, ठीक है। तो यहाँ पर आपको चले जाना है, ठीक है। तो यहाँ पर ब्लैंक पेपर पे चले जाएंगे। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, मेडिकल सिंबल लिखेंगे, मेडिकल लोगो, ठीक है। ये देखिए आ चुका है। मेडिकल लोगो आने के बाद यहाँ पर देखिए काफ़ी सारे जो कि है आपको मेडिकल लोगो देखने के लिए मिलते हैं, बट इसमें देखिए बहुत सारे जो कि ना पेड है और काफ़ी सारे अनपेड भी है। तो जो कि फ्री वाले लोगो है ना वो आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर हम कोई भी एक जो कि सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर से देखिए एक कोई भी हम मेडिकल लोगो ले लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर देखिए काफ़ी सिंपल सा है। यहाँ पर भी आप देखो काफ़ी सारे जो कि है हमको लोगो देखने के लिए मिल जाते हैं। तो एक ये वाला देखिए मेडिकल केयर, ये वाला हम ले लेते हैं, ठीक है। ये वाला काफ़ी अच्छा लोगो है। और कोई आप सिलेक्ट करना चाहो, मुझे तो ऐसे बहुत सारे अच्छे लग रहे हैं, बट आप अपने हिसाब से एक अच्छा सा लोगो ले लीजिए। देखिए ये भी एक अच्छा लोगो जो कि ये देखने के लिए मिल रहा है, तो ये वाला जैसे कि ले लेते हैं। अब यहाँ पर ये क्या कह रहे हैं कि इनका जो कि ना नेम होना चाहिए, कौन सा नेम होना चाहिए, ये जो कि इन्होंने दिया है इसको आपको कॉपी करना है और यहाँ पर आके ये यहाँ पर आपको पेस्ट करना है। तो यहाँ पर हम इसको बैक पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम इसको पेस्ट करेंगे, ठीक है। ये जो कि है नेम रख देते हैं। अगर आप कुछ कलर्स वगैरह चेंज करना चाहो तो यहाँ से आप कलर्स भी चेंज कर सकते हो और कुछ कस्टमाइज लुक भी दे सकते हो। तो कलर पे सिलेक्ट करेंगे, ये वाला कलर देना चाहते हो सेम कलर, या फिर इसको थोड़ा सा डार्क कलर देना चाहते हो, ठीक है। अब यहाँ पर और भी कलर्स आपको मिल जाते हैं, तो रेड कलर आप देना चाहो, ठीक है, डार्क ब्लू, ब्लैक, इस तरीके से कोई कलर देना चाहते हो तो वो आप दे दीजिए। इसके बाद यहाँ पर आप देखोगे तो और भी कलर्स यहाँ पर आपको मिलते हैं। ग्रेडियंट्स कुछ ऐड करना चाहो इस तरीके से तो वो भी आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पर से देखिए ग्रेडियंट्स मैं ऐड कर रही हूँ, तो कुछ इस तरीके से आपको रखना है, काफ़ी सिंपल सा। तो इसको वाइट भी रख सकते हैं, ये वाला भी कलर रख सकते हैं जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो ये सिर्फ मैं आपको दिखा रही हूँ, आप अपने हिसाब से जो कि और अच्छा डिज़ाइन करना है इसको। फिर यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर एनिमेशंस वगैरह भी दिख जाता है, बट एनिमेशन का एज सच यहाँ पर हमें कोई डिमांड नहीं दिख रहा है, ठीक है। जो बेसिक सा डिमांड है वो हम पूरा करेंगे। यहाँ पर पोजीशन आप कुछ लेफ्ट रखना चाहो, राइट रखना चाहो, मिडल में रखना चाहो, टॉप में रखना चाहो तो वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हो, बट ये यहीं पे जो कि है बेटर लग रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर ये इस तरीके से रख लेते हैं हम। अब जैसे ही आपका लोगो ना अच्छे से डिज़ाइन हो जाए, जैसे कि हमारा लोगो डिज़ाइन हो चुका है, तो अब आपको क्या करना होगा, ठीक है, यहाँ से आपको ये शेयर के बटन पे क्लिक करना है। शेयर के बटन पे क्लिक करने के बाद ये डाउनलोड पे क्लिक करना है। तो डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद सेव डाउनलोड सेटिंग्स, यहाँ पर आपको इसको डाउनलोड कर लेना है। और यहाँ पर देखिए ये डाउनलोड हो चुका है। वंस ये आपका लोगो जो कि देखिए यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है। वंस लोगो डाउनलोड हो जाए उसके बाद सबमिट your design पे क्लिक करना है। सबमिट your design पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए ये आ चुका है 5000 × 5000 जो कि होना चाहिए। क्लिक टू अपलोड पे क्लिक करेंगे, ये वाला जो कि है यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये जो कि अपलोड हो चुका है हमारा डिज़ाइन। अब यहाँ पर देखिए डिज़ाइन टाइटल देना है आपको। डिज़ाइन टाइटल में सेम नाम जो कि हम रखेंगे। डिज़ाइन टैग्स यहाँ पर आपको देना है। Tags helps your design designs be found, तो वो आप यहाँ पर से दे सकते हैं। Portfolio, have you included stock photos, तो वो आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हैं। नो, येस आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और फिर आपको ये agree the terms and condition करके सबमिट the proposal पे यहाँ पर आपको क्लिक करना है। फिर ये जो हमारा डिज़ाइन है ये जो कि है देखिए इस तरीके से ये सबमिट हो चुका है। Why is my design under review, तो यहाँ पर लिखा दिख रहा है your design has been flagged for review because you are a new designer, all new designer submission are review and approve before being processing for a quality verification. ठीक है, तो यहाँ पर ये जो कि वेरीफाई करेंगे, फिर आपको इजीली यहीं से इसी प्लेटफॉर्म से पता लग जाएगा कि आपका जो कि डिज़ाइन सबमिट हो चुका है या नहीं। तो इसी तरीके से आप जो कि अलग अलग डिज़ाइंस बना करके यहाँ से अपलोड कर सकते हो और उसको सबमिट भी कर सकते हो।
सो या जस्ट जो भी वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी ज़रूर से जाके वर्क करना स्टार्ट करिए। स्टार्ट टू एंड सारे प्रोसेस मैंने आपको दिखा दी है, फिर भी आपको कोई डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ऐसी ही अपडेट्स न्यू न्यू अर्निंग करने के तरीके हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो येस, चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर से रख लें, अपने फ्रेंड्स या फैमिली मेम्बर्स के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें। सो चलिए मैं आपसे मिलती हूँ मेरे अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.